Hello my dear students, welcome to Nishant Commerce Classes. Students, आज हम आपके लिए Introduction of Accounting जो हमारा फर्स्ट चैप्टर है प्लस वन अकाउंट्स का, उसके कुछ एमसीक्यूज लेकर आए हैं स्टूडेंट्स। पहले लेक्चर में भी हमने आपको 15 एमसीक्यू करवा दिए थे। आज कुछ नए एमसीक्यूज के साथ आपके सामने हमारा नया लेक्चर लेकर आए हैं, जिसमें आपको कुछ नए एमसीक्यूज करवाएंगे जिससे आपकी नॉलेज इंक्रीज हो सके। तो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा ये लेक्चर। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है student, which of the following is the objective of book keeping. आपको फोर ऑप्शंस गिवन है स्टूडेंट्स, आपने बताना है इन फोर ऑप्शंस में से जो राइट आंसर क्या है, किस चीज का राइट आंसर यहां पर पूछा गया, बुक कीपिंग का उद्देश्य क्या है। इन चारों में से आपने सही आंसर फाइंड आउट करना है। फर्स्ट ऑप्शन देखिए स्टूडेंट्स क्या है, to maintain a systematic record of financial transactions. Second option to forecast, third option both A and B, and last option none of these. तो स्टूडेंट्स पहली ऑप्शन का मीनिंग क्या है कि बुक कीपिंग का क्या यह उद्देश्य है कि हम उसमें सिस्टमेटिक तरीके से रिकॉर्डिंग करते हैं फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस की। तो सेकंड ऑप्शन में क्या बताया गया, फोरकास्टिंग, मतलब पूर्व अनुमान लगाना। थर्ड ऑप्शन में बताया गया कि इन दोनों का ही, दोनों ही हमारे उद्देश्य हैं। फोर्थ ऑप्शन में बताया गया नन ऑफ these, इनमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। तो स्टूडेंट इसका आंसर क्या होगा? अगर आपने बुक कीपिंग का मीनिंग या कंसेप्ट अच्छी तरीके से समझा होगा तो आपको परेशानी नहीं आएगी, आप कहेंगे इसका आंसर जो राइट है वो ए ऑप्शन है। क्यों? क्योंकि हमने बुक कीपिंग में क्या पढ़ा था, बुक कीपिंग के मीनिंग में आपको क्या कराया गया था students, book keeping is that branch of knowledge which maintains a systematic recording of the financial transactions and events. Book keeping एक ऐसी ब्रांच है जिसमें हम क्या करते हैं, सिस्टमैटिक तरीके से रिकॉर्डिंग पर फोकस करते हैं स्टूडेंट्स, किन चीज की, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन व इवेंट की। तो यहां पर जो राइट आंसर है वो क्या है, फर्स्ट ऑप्शन। फोरकास्टिंग की तो हमने कभी बुक कीपिंग में बात ही नहीं की कि हमने किस चीज का पूर्वानुमान लगाना है। हमने यह बात की थी कि हम सबसे पहले आइडेंटिफाई करते हैं कि कोई भी चीज ट्रांजैक्शन है या इवेंट है, वो फाइनेंशियल है कि नॉन फाइनेंशियल। अगर वो फाइनेंशियल है उसे रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो उम्मीद करते हैं स्टूडेंट आपको फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर भी समझ में आ गया और यह भी पता चल गया कि फर्स्ट क्वेश्चन का ए आंसर ही क्यों राइट है। अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर। Who is the founder of book keeping? Book keeping का फाउंडर कौन है? मतलब स्टूडेंट्स बुक कीपिंग का आप ये भी कह सकते हैं कि पितामह कौन है, फादर ऑफ बुक कीपिंग भी कहा जा सकता है। आपको फोर ऑप्शंस गिवन है, आपने उनमें से राइट चूज करनी है। पहली ऑप्शन क्या है, Carter, second Spicer, third Luca Pacioli, fourth Smith. इन चारों में से कोई एक आंसर करेक्ट होगा, आपने पहचान करनी है। तो स्टूडेंट्स ये फोर पर्सन्स के नाम है यहां पर, तो आपको यहां पर याद ही रखना पड़ेगा कि यहां पर राइट आंसर क्या है, सी, लूका पचोली। क्यों?
क्योंकि स्टूडेंट्स लूका पकियोली एक फिलोसफर जो इटली का रहने वाला है, उसने 1494 में डबल एंट्री सिस्टम दिया था। अब आप सोच रहे होंगे डबल एंट्री सिस्टम क्या था, तो थोड़ा सा उसके बारे में बताता हूं। डबल एंट्री सिस्टम के अनुसार कोई भी ट्रांजैक्शन है उसको दो एस्पेक्ट्स हैं उसके, जैसे कि कोई चीज हमारे पास आ रही है तो कोई चीज जा रही है। एग्जाम्पल देखिए, सपोज कीजिए आपने गुड्स परचेज की नगद कैश में, तो आपके पास आप क्या कहेंगे, सामान आया एक लाख रुपए का, सपोज कर लीजिए आपने सामान खरीदा, तो आप कहेंगे मेरे पास एक लाख रुपए का सामान आया, तो आपके पास कुछ गया भी होगा, आप कहेंगे यस मेरे पास एक लाख रुपया गया। तो एक चीज आ रही है एक चीज जा रही है, तो मतलब हर एक ट्रांजैक्शन के दो एस्पेक्ट्स होते हैं। अकाउंटिंग में हम क्या कह रहे हैं, एक एस्पेक्ट को डेबिट एक को क्रेडिट। तो डबल एंट्री सिस्टम में लूका पकियोली ने क्या बताया था, हर एक ट्रांजैक्शन के दो एस्पेक्ट्स है, डेबिट और क्रेडिट, और दोनों आपस में हमेशा इक्वल होते हैं। तो ये चीज लूका पकियोली ने बताई थी, इसका बहुत मेन रोल है अकाउंटिंग में, इसीलिए इसे बुक कीपिंग का फाउंडर कहा गया है। और अकाउंटिंग का फादर या बुक कीपिंग का फादर भी पूछ लिया जाए तो सेम आंसर आएगा लूका पकियोली। तो उम्मीद करते हैं आपको सेकंड क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं थर्ड क्वेश्चन की ओर। देखिए students, first of all book keeping was used in, पहले सबसे पहले बुक कीपिंग कहां पर यूज की गई थी, उस कंट्री का नाम आपने बताना है, इंग्लैंड, अमेरिका, इंडिया या इटली। उम्मीद करता हूं आपको इसका आंसर पता होगा। क्यों? क्योंकि मैंने अभी अभी थोड़ी देर पहले आपको इसका हिंट दे दिया था। तो स्टूडेंट्स बिल्कुल सही सोच रहे हैं, इसका आंसर है इटली। क्यों? क्योंकि बुक कीपिंग का फाउंडर कौन है? लूका पकियोली। तो वो कहां का रहने वाला था? फिलोसफर था ग्रेट, कहां का? इटली का। तो उसने कहां पर यूज की टर्म? इटली में सबसे पहले बुक कीपिंग यूज की गई थी। Next question, fourth question students, on April tenth 2019, 10 अप्रैल को क्या हुआ? रोहित परचेस्ड, रोहित ने खरीदा, क्या खरीदा? कंप्यूटर फॉर रुपीज ट्वेंटी थाउजेंड, बीस हजार रुपए का कंप्यूटर खरीदा। दिस इज, आपने पहचान करनी है ये चीज जो मैंने बताई कि रोहित ने कंप्यूटर खरीदा, ये क्या है? इवेंट है या ट्रांजैक्शन, दोनों या कोई भी ऑप्शन नहीं। तो स्टूडेंट्स पहले आपको इवेंट और ट्रांजैक्शन का मीनिंग पता होगा तो ही आप इसका आंसर दे पाएंगे। तो मैं शॉर्ट में आपको बता देता हूं, इवेंट हम किसे कहते हैं? किसी भी घटना को जो रिजल्ट आया है, मतलब ट्रांजैक्शन का जो रिजल्ट होता है। जैसे पहले मैं आपको ट्रांजैक्शन का मीनिंग बताता हूं। ट्रांजैक्शन क्या होती है? हिंदी में हम क्या कहते हैं? लेन देन। जैसे हमने कोई चीज की डीलिंग की है, एक्सचेंज की है गुड्स या सर्विस की, तो वहां पर डीलिंग हो रही है, जहां पर भी डीलिंग हो रही है उसे हम क्या कहते हैं? ट्रांजैक्शन कहते हैं। और ट्रांजैक्शन के लिए एक मिनिमम टू पर्सन होने चाहिए। तो स्टूडेंट्स, इवेंट में क्या था, जो ट्रांजैक्शन का रिजल्ट होता है उसे हम इवेंट कहते हैं। तो ध्यान से देखिए क्या लिखा है, रोहित ने कंप्यूटर खरीदा बीस हजार रुपए का, तो यहां पर लेन देन हो रहा है, कंप्यूटर आया होगा रोहित के पास और रोहित के पास पैसा गया होगा। अगर नहीं गया तो उसने कहा होगा मैं दे दूंगा कल को, उधार पर खरीदा होगा। तो यहां पर क्या हुआ, लेन देन हुआ। तो जहां पर लेन देन की बात आ रही है वो क्या है, ट्रांजैक्शन। तो इसका आंसर क्या होगा, बी पॉइंट, कि ये ट्रांजैक्शन है। अब अगर आपके दिमाग में कंफ्यूजन है कि इवेंट क्या होगा, तो मैं ये भी बता देता हूं आपको एग्जांपल के साथ। सपोज कीजिए रोहित ने कंप्यूटर खरीदा बीस हजार का, थोड़ी देर बाद ही रोहित को कोई और कस्टमर मिल गया और रोहित ने क्या किया, उस कंप्यूटर को सेल कर दिया ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में। तो रोहित ने पांच हजार रुपये मुनाफा कमा लिया। तो यहां पर जो पांच हजार रुपये मुनाफा है वो इवेंट हुआ। तो जो उसने कंप्यूटर खरीदा और जो फिर सेल करने की मैंने बात की आपको, तो वो दोनों क्या हो गई थी, ट्रांजेक्शन्स। उनका रिजल्ट क्या हुआ था, प्रॉफिट। तो वो इवेंट था, प्रॉफिट वाली बात। तो स्टूडेंट ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की ओर। अकाउंटिंग is, accounting क्या है? तो आपको चार ऑप्शंस देखिए क्या क्या दी गई है। ओनली आर्ट, सिर्फ कला, ओनली साइंस, सिर्फ विज्ञान, both art as well as science, या दोनों, या नाइदर आर्ट नोर साइंस, ना ही कला ना ही विज्ञान। आपने चारों में से एक आंसर देना है। तो स्टूडेंट्स इसका आंसर कब पता होगा आपको, जब आपको आर्ट और साइंस का मीनिंग पता होगा तो ही आप इसे सेलेक्ट कर पाएंगे। तो स्टूडेंट्स अगर फिर भी आपको कोई परेशानी आ रही है एमसीक्यू समझने में, तो आप पहले जो मैंने आपके लिए चैप्टर वन के जो भी लेक्चर्स प्रोवाइड किए हैं आप सभी देखें, उससे आपकी नॉलेज इंक्रीज होगी। फिर आप इनको अपने आप सॉल्व करके देखें तो आपको ईजिली सॉल्व कर पाएंगे, आपको पता चल जाएगा कि आप कहां पर स्टैंड करते हैं। मैं फिर भी दोबारा से रिपीट कर रहा हूं थोड़ा-थोड़ा कि जितना मैं बता सकता हूं इन लेक्चर्स में, पूरी डिटेल में अगर देखना है तो उसके लिए मैंने आपको लेक्चर्स प्रोवाइड किए हुए हैं, सभी टॉपिक्स के चैप्टर वन के पूरे लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे। मेरे चैनल में जाकर प्लेलिस्ट देख सकते हैं, वहां पर चैप्टर वन लिखा होगा Introduction of Accounting, उसमें आपको सभी लेक्चर्स मिल जाएंगे। तो स्टूडेंट्स अब चलते टॉपिक की ओर ही। आर्ट का मीनिंग क्या है? टैलेंट, स्किल। अपने स्किल या टैलेंट को यूज करके जो आपने रिजल्ट प्राप्त करना है उसे प्राप्त करना। मतलब हर एक व्यक्ति ने कोई ना कोई टारगेट सेट किया होता है, गोल सेट किए होते हैं, उन गोल्स को अपने टैलेंट के इस्तेमाल से प्राप्त करना, अचीव करना, उसे हम क्या कहते हैं, आर्ट। तो साइंस किसे कहा जाता है स्टूडेंट्स? साइंस विज्ञान क्या है? ज्ञान का भंडार जिसमें कॉज एंड इफेक्ट रिलेशन पाया जाता है, उसे हम साइंस कहते हैं। तो इंग्लिश में हम कैसे बता सकते हैं? Science is a systematic body of knowledge which establish relation between cause and effect. तो स्टूडेंट्स अब आपको दोनों का मीनिंग बता दिया कि यहां पर ज्ञान के भंडार की बात हो रही है तो यहां पर अपने टैलेंट की बात हो रही है। तो अकाउंटिंग क्या होगी? तो आप पहले अकाउंटिंग के मीनिंग में सोचिए। अकाउंटिंग का जो काम करता है उस पर्सन को हम अकाउंटेंट कहते हैं। क्या सभी अकाउंटेंट एक तरीके से काम करते हैं? आप कहेंगे नहीं, हर एक का टैलेंट स्किल डिफरेंट होती है, काम करने का तरीका अलग-अलग होता है, डिफरेंट है एक दूसरे से। तो ये आर्ट है, ये तो आपको आंसर मिल गया, आर्ट है। अब ये और ये, इन दोनों में कंफ्यूजन है ना कि अकेली आर्ट है या साइंस भी है। तो यहाँ पर साइंस का देखते हैं। साइंस में हमने क्या किया, ज्ञान का भंडार। तो अकाउंटिंग में भी हम कुछ प्रिंसिपल्स यूज करते हैं जिन्हें हम अक्सर गैप के नाम से जानते हैं। गैप का पूरा नाम जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स। तो यहां पर साइंस की भी बात हो रही है क्योंकि हमने प्रिंसिपल्स यूज करते हैं, नॉलेज यूज कर रहे हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा students, art as well as science. Accounting art भी है और साइंस भी है। तो सिर्फ कला अगर आप टिक करें तो वो रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि यहां पर हम दोनों यूज करते हैं। मैंने बता दिया आर्ट के बिना काम पॉसिबल नहीं और साइंस का होना भी जरूरी है। तो अकाउंटिंग एक ऐसी ब्रांच है जिसे हम ये कह सकते हैं कि आर्ट और साइंस दोनों का मिक्सचर है। तो स्टूडेंट्स यहां तक आपने समझ लिए। अब कुछ और एमसीक्यूज कराते हैं, तभी तक अगर आप नोट करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स अब हम चलते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन की ओर। देखिए सिक्स्थ क्वेश्चन में क्या बताया गया है, which of the following is not in the process of accounting. इनमें से कौन से ऑप्शन प्रोसेस में शामिल नहीं है जो हम अकाउंटिंग का प्रोसेस पढ़ते हैं स्टूडेंट्स। तो चार ऑप्शंस दिए हैं हमें, देखिए recording, posting in the ledger, preparation of trial balance and last option is payment of tax. तो स्टूडेंट जिन्होंने अकाउंटिंग का प्रोसेस याद किया है, सोचिए इसका आंसर क्या होगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपने सोच लिया होगा। तो राइट आंसर क्या है स्टूडेंट्स, पेमेंट ऑफ टैक्स। देखिए पहला प्रोसेस में हमने क्या किया था, सबसे पहले आइडेंटिफिकेशन करते थे। जब भी अकाउंटिंग प्रोसेस स्टार्ट होता है कहां से होता है, आइडेंटिफिकेशन से। और दूसरी बात जो आपने ध्यान में रखनी है, कहां पर कंप्लीट होता है, कम्युनिकेशन पर। ये मैंने दो बातें आपको क्यों बताई, क्योंकि नॉर्मली ज्यादातर यही प्रश्न पेपर में पूछा जाता है कि फर्स्ट स्टेप कौन सा है या लास्ट स्टेप कौन सा है। तो ये दो तो आपने कभी भूलने नहीं है। स्टार्टिंग कहां से होती है, आइडेंटिफिकेशन से, और एंड कहां पर होता है अकाउंटिंग प्रोसेस का, कम्युनिकेशन पर। तो स्टूडेंट सबसे पहले आइडेंटिफिकेशन आता था। सेकंड नंबर पर क्या करते थे हम, मेजर करते थे ट्रांजेक्शन को कि वो मनी की फॉर्म में मेजर कर लेते थे, ये देखकर कि वो फाइनेंशियल है क्या नहीं फाइनेंशियल। तो आइडेंटिफिकेशन में हमने कर लिया था फाइनेंशियल या नॉन फाइनेंशियल की पहचान, फिर हमने मेजर कर लिया था उन्हें मनी की फॉर्म में, फिर हमने रिकॉर्ड किया था, फिर उसके बाद क्लासीफाइंग। तो क्लासीफाइंग का यहां पर नाम बदल दिया गया, पोस्टिंग इन द लेजर। तो जब हम ट्रांजेक्शन को लेजर में पोस्ट करते हैं, जर्नल से लेजर में जाती है ट्रांजेक्शन, तो वो क्लासीफाइंग का काम ही हो रहा है स्टूडेंट्स। तो आपने कंफ्यूज नहीं होना। तो यहां पर ये क्लासीफाइंग के बारे में बताया गया है। प्रिपरेशन ऑफ ट्रायल बैलेंस, ये समराइजिंग का स्टेप था, याद कीजिए समराइजिंग में आपको बताया गया था ट्रायल बैलेंस तैयार करनी है, trading account, profit loss account, balance sheet. तो ये समराइजिंग का स्टेप हुआ। तो यहां पर पेमेंट ऑफ टैक्स, ये तो किसी कोई स्टेप ही नहीं है। समराइजिंग के बाद भी हम क्या करते थे स्टूडेंट्स, याद कीजिए, एनालाइजिंग व इंटरप्रिटेशन, उसके बाद कम्युनिकेशन। तो पेमेंट ऑफ टैक्स यहां पर गलत ऑप्शन दी गई है, ये हमने यहां पर टिक किया, क्यों? क्योंकि ये प्रोसेस में शामिल नहीं होती।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं स्टूडेंट्स। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बताया गया है, which term is the advantages of accounting. तो आपने बताना है इन फोर ऑप्शंस में से कौन सा अकाउंटिंग का मेरिट है, फायदा है, हमारा बेनिफिट है हम कह सकते हैं। पहली ऑप्शन क्या है, replacement of memory. Second option क्या है, evidence in legal matters. Third option क्या है students, records only financial transactions. Fourth option क्या है, बोथ ए एंड बी। तो स्टूडेंट्स आप सोच रहे होंगे डी ऑप्शन, मुझे पता है क्यों। यहां पर आपका answer both A and B, D option correct है, परंतु स्टूडेंट्स मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये बात नोट की है कि वो ना जब भी एमसीक्यू अटेम्प्ट करते हैं तो वो अक्सर देख लेते हैं यहाँ पर बोथ आ गया वो टिक कर देते हैं, जहाँ पर ऑल ऑफ these आ गया वो टिक कर देते हैं, तो वो आपका तीर तुक्का कभी-कभी लग जाता है और कभी-कभी गलत भी हो सकता है। तो ये हार्ड एंड फास्ट रूल मत बनाना कि जहां पर both A and B option लिखा वो हमेशा राइट होगा या ऑल ऑफ these हमेशा राइट होगा। वो 90% केसेस में पाया गया है कि वो राइट होता है, परंतु 100% में नहीं। तो आप समझ कर चलिए तो ज़्यादा बेटर होगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया, रिप्लेसमेंट ऑफ मेमोरी। क्या था रिप्लेसमेंट ऑफ मेमोरी में, आपने क्या पढ़ा था रिप्लेसमेंट ऑफ मेमोरी पॉइंट में, याद कीजिए कि ह्यूमन मेमोरी क्या है, लिमिटेड। हम सारा कुछ ओरली याद नहीं रख सकते तो हमें रिकॉर्डिंग करनी पड़ती है। तो ये हमारा मेरिट था, ये ऑप्शन तो ठीक है। एविडेंस इन लीगल मैटर्स, जब हमने सब कुछ रिकॉर्ड कर लिया है तो कल को वो रिकॉर्डिंग जो है हमारे पास एज ए प्रूफ पड़ी है, हम एविडेंस के तौर पर उसे पेश कर सकते हैं अगर किसी के साथ डिस्प्यूट होता है, तो ये भी हमारा बेनिफिट है। तो बोथ ए एंड बी इसलिए टिक किया गया। तो जो record only financial transaction point लिखा मैंने, इसमें क्या था, ये तो लिमिटेशन थी कि हम सिर्फ फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को ही रिकॉर्ड करते हैं, नॉन फाइनेंशियल को तो हम इग्नोर कर देते हैं, तो ये लिमिटेशन वाला पॉइंट था। तो आंसर क्या था, ए एंड बी बोथ। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए स्टूडेंट्स एट्थ क्वेश्चन में क्या है, which qualitative characteristics of accounting information is reflected when information is clearly presented. तो स्टूडेंट्स आपको क्या बताना है इसमें, अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन की फीचर जो मैंने आपको बताई थी वो देखिए कौन कौन सी होती हैं, रेलिवेंस, कंपेरेबिलिटी, रिलायबिलिटी, अंडरस्टैंडेबिलिटी। तो इन चारों में से कोई एक आंसर होगा। तो उसके लिए आप दोबारा से क्वेश्चन ध्यान में दीजिए क्या कहा था अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन की। पहले ये देखिए चारों फीचर्स हैं, बिल्कुल कोई भी अननोन फीचर नहीं है, चारों फीचर्स हैं, तो इनमें से ऑब्वियसली कोई ना कोई तो आंसर होगा। तो यहां पर क्या लिखा गया है, इंफॉर्मेशन इज क्लियरली प्रेजेंटेड। हम इंफॉर्मेशन को क्लियरली साफ और स्पष्ट रूप से प्रेजेंट करें, क्यों करते हैं? तो यहां पर आंसर है अंडरस्टैंडेबिलिटी। अगर इंफॉर्मेशन क्लियर तरीके से स्पष्ट रूप से प्रेजेंट की होगी तो उसमें क्या फीचर पूरी की अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन की कि उसे हर कोई अंडरस्टैंड कर सकेगा, समझ सकेगा, कंफ्यूजन नहीं होगी। तो जब भी बात पढ़ते हैं क्लियरली प्रेजेंटेड की, आंसर होगा अंडरस्टैंडेबिलिटी।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखिए स्टूडेंट्स क्या है, ninth question, which is the first step of process of accounting. वही बात जो मैंने पहले बताई थी कि अक्सर पेपर में यह प्रश्न पूछा जाता है, अकाउंटिंग का फर्स्ट स्टेप क्या है या लास्ट स्टेप। तो फर्स्ट स्टेप क्या होगा स्टूडेंट्स, अभी आपको बता दिया था मैंने, आइडेंटिफिकेशन। तो क्लासीफाइंग, समराइजिंग ये बाद में आते हैं। तो कम्युनिकेशन वो लास्ट स्टेप है। तो आपने इन दोनों को तो वैसे भी ध्यान रखना था, फर्स्ट आइडेंटिफिकेशन से काम स्टार्ट होता है और लास्ट होता तो आप कम्युनिकेशन पर टिक लगाते। तो उम्मीद करते हैं ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब टेंथ क्वेश्चन जो आज के हमारे लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, हम आज जो आपके लिए लेकर आए थे एमसीक्यू, टेन एमसीक्यूज हमने करा दिए हैं, टेंथ पर हैं हम। ये इसलिए कि जिन्होंने ये लेक्चर्स मेरे सुने ध्यान से या जिन्होंने फर्स्ट चैप्टर अच्छे तरीके से क्रिया किया है उनको पता लग जाएगा कि वो कहाँ पर स्टैंड करते हैं, क्योंकि मैंने पहले आंसर नहीं लिखा, पहले मैंने क्वेश्चन पढ़ा है। अगर आपको आता तो आप अपने मन में पहले आंसर सोच सकते हैं, फिर उसके बाद निशान लगाइए क्या कौन सा राइट आंसर है। तो टेंथ क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स क्या है, management of the business enterprises. यहाँ पर मैनेजमेंट की बात की है, तो जो बिजनेस की जो मैनेजमेंट है वो क्या है, इंटरनल यूजर या एक्सटर्नल यूजर या are not interested in business, business में इंटरेस्ट नहीं दिखाती। D option both B and C, B और सी। तो देखो स्टूडेंट्स आपके मन में फिर आ गया डी ऑप्शन, पहले सोचते हैं। देखिए मैनेजमेंट इंटरनल यूजर है या एक्सटर्नल यूजर है, इंटरनल यूजर है। तो मैंने आपको जब यूजर्स बताए थे अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन में, मैंने स्पेशली बताया था ओनर्स, मैनेजमेंट, एम्प्लॉइज, ये इंटरनल है। अगर हम बात करें सप्लायर्स की, कस्टमर्स की, गवर्नमेंट की, रिसर्चर्स की, वो सब एक्सटर्नल यूजर्स थे। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर मैनेजमेंट इंटरनल यूजर है, तो एक्सटर्नल नहीं है। ना ही कभी ऐसा हो सकता कि मैनेजमेंट बिजनेस में इंटरेस्ट ना दिखाए। अगर मैनेजमेंट ही बिजनेस में इंटरेस्ट नहीं दिखाएगी तो आप बिजनेस कैसे चलाएंगे, मैनेजमेंट के बिना तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। तो यहाँ पर internal users first option tick है, ना कि डी ऑप्शन। जिन्होंने रट्टा मारा होगा या तीर तुक्का लगाएंगे वो हमेशा डी सेलेक्ट कर लेते, बोथ बी एंड सी, तो उनका क्वेश्चन गलत हो जाता है। इसलिए मैंने बार बार बताया रट्टाफिकेशन मत कीजिए, क्वेश्चन को ध्यान से समझिए, फिर उसे सॉल्व कीजिए स्टूडेंट्स। तो उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स आपको आज का हमारा ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर कोई आप कोई सजेशन देना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स पर दे सकते हैं, मैं ज़रूर उस पर अमल करूंगा, कोशिश करूंगा और बेटर बनाने के लिए वीडियोस को। Thanks for watching the video.